वल्कम तो लेक्टिकल एक्जाम स्टडी और दोस्तो आज हम देखने वाले हैं जो हमारी 660 वाट का सोलर सिस्टम है फ्रेंड आज है 15 अटुमबर है तो फ्रेंड बैसिकली क्या है कि 15 अटुमबर है इसलिए मोसम दिरे दिरे चेंज हो रहा है पहले बरसाथ के मोसम में हमने टेस्टिंग की थी जो हमारा सोलर सिस्टम है 660 वाट का पर और जो समर थी गर्मिया थी उनमें हमने टेस्ट किया था अब फ्रेंड सर्दियों का मोसम दिरे दिरे स्टार्ट हो गया है आज है 15 अटुमबर तो हमारे जो सोलर पेंगल की परफॉर्मेंस है वो भी जो सीजन है उसके अकोडिंग चेंज होती है तो फ्रें देटेल में बहुत डिसकास करने वाले हैं उपको वीडियो में एंड तक बने रहना है तो आएये स्टार्ट करते जो तो फ्रेंड आपको दिखरे हूंगे ने टोटल चार सोलर पे Tibo लगा रकें आपको दिख रे हूंगे हम कोई भी कनेक्टर यूज नहीं कर रहे हैं हमारे पास जो थ्री फे जैसी मोटर वाला पोर्टलीन का बनावा एक कनेक्टर आता है सिंगल वो हमने यूज किया है और 6 mm का हम DC वायर यूज कर रहे हैं इसके साथ और हम इसके साथ कोई भी स्टेंड यूज नहीं कर रहे है हमने 15 डिग्री के एंगल पर लगा रखा है सारी सोलर पेंगल को जो घरों में मकान बनाने की इट होती है वो लगा रखी हमने तो आप देख पार होंगे फ्रेंड चारो पेंदल में लगा रखे हैं आपके सामने और हम 6 mm का माइक्रो टेक कंपनी का DC वायर यूज कर रहे हैं इसके उपर मैंने देख वाइट वाइट कवर लगा रखा है तो इसके हम पूरी परफॉर्मेंस टेस्ट करेंगे तो फ्रेंड यह हमारा पूरा सेट अप है तो यह चलते हैं मैं स्विंग उपर 12 बजे और फ्रेंड यह देख उपर से सोलर को वायर आ रहा है जो कि मैंने आपको बताया था माइक्रो टेक कमपनी का है 6 mm का DC वायर आ रहा है तो फ्रेंड यह वायर हमारे SMU के साथ लगा हुआ है देख परे होंगे आप यहां पर यहां किछी लिखा हूँ आप ही है SPV यहां पर लगा हुआ है यहां से हमने हमारे inverter को input दिया हुआ है SMU की साहिता से और यह हमने battle से connect कर रखा है SMU को तो फ्रेंड हमारे पास luminous का inverter है Electra 1065 तो फ्रेंड इस luminous के inverter को हमने इस UTL solar के SMU की साहिता से हमने solar inverter में convert कर रखा है और जो अभी हमारे load चल रहा है मैं बता दिता हूँ अब हो चार फेन चल रहा है पास जो ऑगारे lift पतेक फेन पते को साहिता है जो भी हमारे SMU दिखा रहा है प्रफॉर्मेंस कैसी दिखा रहा है तो मैं बताता हूँ आपको मेंग्जिमम पीवी करेंट 40 A तक ये सपोर्ट करता है देखिए बैटरी का अभी वोल्टेज है 14.17 और 26.1 A देरा है हमारा सोलर अभी और मोड सेलेक्शन है 86 उनिट हम सेव कर चुके है से अब तक लग्जिमम पीवी करेंट है 40 A 26 A देरा है अभी हमारा हम बैटरी का वोल्टेज देखो सोलर से आरे है 14.6 वोल्ट और 26 A मतलब अभी हम जिसे 14 से उपर वोल्टेज आता है सोलर से तो फ्रेंड हम लोड बढ़ा के एंपियर इंक्रीज कर सकते हैं देखे अभी हम एंपियर इंक्रीज करके दिखाऊंगा आपको एक बार फिर से हम इसकी रिडिंग देख लेदे देखे बैटरी अबजरबेशन में मतलब 80% से अबाव चार्ज है 86 उनिट हम सेव कर चुके है और 40 एंपियर मैक्जिमम ये सपोर्ट करता है और 26 एंपियर अभी ये करंट दे रहा है ट्यूबलर बैटरी है मारी सोलर चार है 26 एंपियर 14.6 वोल्ट तो फ्रेंड हमारे घर का टोटल लोड चल रहा है चार फ्रेंड चल रहा है तो अब में तोड़ा लोड इंक्रीज करने वाला हूँ आपको दिखाने वाला हूँ तो अभी हमारा इंवर्टर कोई आवाज नहीं कर रहा है तो फ्रेंड मैं टीवी भी ओन कर देता हूँ दो देखिये तुलिड हमने टीवी ऑन कर दी देखिये हमारे इनिवर्टर का जो फेन है वो भी ऑन हो गय है क्योंकि छोड़ा लोड़ बढ़ गया है कि देख परेंगे फेर्ड जो हमारे इनिवर्टर थे वह बहुत ज़़ा नौइस कर रहा है देखे फ्रेंट आप देख पर होंगे यहां पर देखे दिरे दिरे एंपेर इसके इंक्रीज होंगे आप देखो मेन पर्जेंट है बाइपास ओफ है बैटरी अब्जर्वेशन में है मतला 80% से अबाव चार्ज है सेविंग 86 इनट हम सेव कर चुके हैं टोटल में पीवी करेंट है 40 एंपियर देखे फ्रेंट 27.5 एंपियर दे रहा है अभी टाइम वाज दिनके 12 बजें बैसे 32 एंपियर देता बड़ फ्रेंट क्या अभी आजकल दूप कम निकलती है कि जो अभी सर्दियों का मोसन दीदरे स्टार्ट होने लगा है तो इतनी टेज दूप नहीं होती ही इतना ज़दा टेंपरेश नहीं बढ़ता है तो मैंस परजेंट बाइपास हो पर बैटरी है 80 परसेंट से अबाव चार्ज है देखे फ्रेंट आप देख पारेंगे लग्जिमम पीवी करेंटे 40 अंपियर देखे 27.6 अंपियर उससे हमारी बैटरी चार्ज हो रही है और सोदर से आरे 13.9 वोल्ट और 27.6 अंपियर तो फ्रेंड हमने टोटल लोड चला रखा अभी टोटल चार फेंट और एक यह टीवी चला रखी है जो कि पुरने जमाने की कलर टीवी है यह 100 वाट के होगी साइड मेरे साफचिस का लोड मैंने अभी कल्कुलेट नहीं किया और चार फेंट है हमारे पास और प्रतेक फेंट यह 75 वाट का है तो 300 प्लस 300 400 वाट हो गए फ्रेंड टोटल तो फ्रेंड देखिए 28 एंपेर होने वाले हैं आपर दीर दीर एंपेर बढ़ रहे हैं देखो 28 एंपेर के संतिंग जा रहा है अभी और फ्रेंड यह गर्मियों के मौसम में 32 एंपेर तक जाता था तो फ्रेंड यह हमारी प्रफॉर्मेंस अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो सेनल को सब्क्राइब करें लेटाइच वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाए थैंक्पी सो मच